दोस्तों, आज इन तस्वीरों को देखकर हमारे देश की मेजोरिटी बहुत खुश है। उसे लगता है कि आसमान को पटाखों से, धुएं से भरकर उसने वो काम किया है जो केजरीवाल को नीचा दिखाता है, जो सुप्रीम कोर्ट के आदेशों की धज्जियां उड़ाता है। आज मैं आपको ये बताऊंगी कि कल जब देश और Ayodhya में दिवाली मनाई जा रही थी तो हमारे देश का मुसलमान क्या कर रहा था और उसे क्यों Babri Masjid याद आ रही थी। लेकिन आज सबसे पहले बात फ़िलिस्तीन के Gaza की करेंगे और आपको ब्रिटेन लेकर चलती हूँ, क्योंकि ब्रिटेन की संसद में कल कुछ ऐसा हुआ जिसकी उम्मीद किसी को नहीं थी। कल ब्रिटेन की एक सांसद जिनका नाम कार्ला Denyer है, उन्होंने अपने देश के प्रधानमंत्री से ये दो बातें कहीं। पहली बात तो उन्होंने ये कहा कि जिस तरह से Israel Gaza के लोगों को मार रहा है, वहाँ बमबारी कर रहा है, वो नरसंहार यानी जेनोसाइड की कैटेगरी में आता है और इसीलिए ब्रिटेन को भी अब आगे आकर ये कहना चाहिए कि Israel फ़िलिस्तीन में जो कर रहा है या उसने जो किया है वो जेनोसाइड है। लेकिन ब्रिटेन के प्रधानमंत्री कीयर स्टार्मर ने ऐसा कहने से इनकार कर दिया। स्टार्मर ने ये तो माना कि जो कुछ Gaza में हो रहा है उसका उन्हें दुख है, लेकिन उन्होंने इसे जेनोसाइड यानी नरसंहार यानी कत्ले-आम कहने से इनकार कर दिया। जबकि आज मैं आपको Gaza की कुछ तस्वीरें दिखाना चाहती हूँ। ये तस्वीरें यूनाइटेड नेशंस से जुड़े मोहम्मद साफा ने अपने ट्विटर अकाउंट से शेयर की हैं और ये लिखा है कि इतिहास में ऐसा युद्ध कभी नहीं हुआ जिस युद्ध में किसी देश का 80% हिस्सा बर्बाद हुआ हो और जिसके 100% लोग उस देश को छोड़कर जा चुके हों। और तो और साफा ये भी लिखते हैं कि ऐसा भी कभी इतिहास में नहीं हुआ कि किसी युद्ध में किसी देश के मरने वालों में 50% बच्चे शामिल हों। यानी साफा दुनिया को ये बताने की कोशिश कर रहे हैं कि जो काम हिटलर ने नहीं किया वो काम Israel कर रहा है और सीना ठोक कर कर रहा है और दुनिया उसे अब भी डिफेंड कर रही है और ये कह रही है कि उसने Gaza में जेनोसाइड नहीं किया है। खैर, बात अब अपने देश की करते हैं और उस खबर पर लौटते हैं जिसका जिक्र मैंने शुरुआत में किया था। और क्या मुसलमानों को दिवाली के इस मौके पर Babri Masjid याद है? शायद याद हो, लेकिन ऐसा लगता नहीं है क्योंकि हर तरफ सिर्फ राम मंदिर की ही बात हो रही है। प्रधानमंत्री से लेकर उत्तर प्रदेश के सीएम ये कह रहे हैं कि 500 साल बाद ऐसा मौका आया है जब जब रामलला टेंट में नहीं अपने भव्य और दिव्य मंदिर में है। हमारे देश की मीडिया भी यही बता रहा है कि पहले भगवान राम ने 14 साल का वनवास काटा था और इस बार भगवान राम ने पूरे 500 साल का वनवास काटा है। लेकिन इस बीच Babri Masjid किसी को याद नहीं है। ये कर्नाटक के विजयपुरा जिले के किसान हैं। आजकल ये प्रोटेस्ट कर रहे हैं और ये कह रहे हैं कि जिस ज़मीन को वक्फ बोर्ड अपना बता रहा है वो असल में उनकी ज़मीन है।
और वो ज़मीन पर बरसों से खेती कर रहे हैं। दरअसल विजयपुरा के तहसीलदार ने 120 किसानों को नोटिस दिया और ये कहा कि आप जिस ज़मीन को अपना बता रहे हैं और जिस ज़मीन पर आप खेती करते हैं उसकी लैंड रिकॉर्ड्स दिखाएं, उसकी ऑनरशिप को साबित कीजिए, क्योंकि कागज़ों में ये ज़मीन वक्फ बोर्ड की है। किसान ना तो ये साबित कर पा रहे हैं कि ये ज़मीन उनकी है और ना ही उनके पास इन ज़मीनों का कोई रिकॉर्ड है। बस वो ये कह रहे हैं कि उनके बाप दादा यहाँ पर खेती करते थे। सोचिए, जिस ज़मीन पर ये किसान 50 या फिर 100 साल से खेती कर रहे हैं, उस ज़मीन को ये छोड़ना ही नहीं चाहते। और भारत के मुसलमानों ने तो Babri Masjid में पूरे 500 साल, 5 सेंचुरी तक नमाज़ पढ़ी। यहाँ पर अजान की सदाएं सुनाई देती रहीं। उस ज़मीन पर आज मंदिर है और ख़ुद हमारे देश के प्रधानमंत्री से लेकर हमारे देश की मेजोरिटी इस बात को ये कह रही है कि 500 साल बाद रामलला के अपने भव्य और दिव्य मंदिर में वापसी हुई है। और आपको जानकर हैरानी होगी कि जब Babri Masjid से जुड़े केस को लेकर हमारे देश के चीफ जस्टिस यानी मुख्य न्यायाधीश ने क्या कहा है। उन्होंने कहा कि जब दो साल पहले Babri Masjid का केस अदालत में उनके सामने आया तो उनको ये समझ में नहीं आ रहा था कि वो क्या फैसला करें, मस्जिद को तोड़कर मंदिर बनाने का फैसला करें या फिर मस्जिद को ही बरकरार रहने दें। फिर चीफ जस्टिस साहब इस मामले का हल निकालने के लिए भगवान के सामने बैठ गए और उनसे ये प्रार्थना की और ये कहा कि आप ही कुछ इस मसले का हल निकालिए। और अगले दिन अदालत में आकर चीफ जस्टिस साहब ने मंदिर के हक में फैसला दे दिया। यानी Babri Masjid का सबूतों और गवाहों के आधार पर नहीं बल्कि आस्था के आधार पर हुआ। इसी तरह से केरल में भी एक जगह है मुनब्बम, यहाँ पर कुछ ईसाई समुदाय के लोग प्रधानमंत्री से ये गुहार लगा रहे हैं कि वो वक्फ बोर्ड के खिलाफ जो कानून ला रही है वो जल्दी ही लेकर आए, क्योंकि जिस ज़मीन पर वो लोग रह रहे हैं उस ज़मीन पर केरल के वक्फ बोर्ड ने उस ज़मीन को अपना बताया है और ये कहा है कि केरल के मुनब्बम गांव 400 एकड़ की ज़मीन वक्फ की है, लिहाजा इस ज़मीन को वापस लिया जाना चाहिए। लिहाजा 28 अक्टूबर को वहाँ के कैथोलिक चर्च ने केरल सरकार और अपोजिशन पार्टी को ये चेतावनी दी, अगर उन्होंने केंद्र के वक्फ बोर्ड के बिल के खिलाफ सपोर्ट किया तो फिर इसका अंजाम ठीक नहीं होगा। और आज हमारे देश का मीडिया भी केरल के इन ईसाइयों के साथ है। हमारे देश के मीडिया को भी लगता है कि जो लोग वहाँ पर दशकों से रह रहे हैं उन्हें वहाँ से नहीं निकाला जा सकता, लेकिन यही मीडिया Babri Masjid के लिए खामोश है। इस मीडिया को ये लगता है कि जिस मस्जिद में 500 साल तक नमाज़ पढ़ी गई, दरअसल वो मस्जिद मंदिर की जगह पर बनी थी। लेकिन कोई ये नहीं सोचता कि अगर देश की अलग-अलग ज़मीनों पर वक्फ बोर्ड के दावे गलत हैं तो फिर Babri Masjid पर किया गया दावा कैसे सही हो सकता है।
खैर, चूंकि दिवाली का माहौल है और बार बार इस बात को कहा जा रहा है कि Ayodhya की दिवाली ख़ास है, ऐतिहासिक है और ऐसा दिया जलाने का मौका 500 साल बाद आया है, लिहाजा मैंने ये सोचा कि हमारे देश के मुसलमानों को याद दिला दूं कि जिस Ayodhya में आज राम मंदिर जगमगा रहा है, वहाँ पर बाबरी नाम की एक मस्जिद थी जिसकी तामीर 1527 में कराई गई, जिसमें 422 सालों तक अजान की सदाएं गूंजती रहीं, जिसमें पांचों वक्त की नमाज होती थी, जिसमें रमज़ान की तरावियाँ भी होती थीं। लेकिन अफसोस आज वहाँ मंदिर है। अगर आप थोड़ी भी रिसर्च करेंगे तो आपको ऐसी बहुत सारी अखबारों की हेडलाइंस मिल जाएगी जो ये बताती है कि उन्नीस सौ उनचास में Babri Masjid में साजिशन रात के अंधेरे में मूर्तियां रखी गई थीं और उसी के बाद ये दावा शुरू कर दिया गया कि Babri Masjid जहां खड़ी है वहां पहले राम मंदिर था। खैर, आज हालात ऐसे हैं कि आज देश में बहुत सारी मस्जिदें बाबरी बनने की कगार पर हैं, जिनमें दो मस्जिदें दो लाजमन बन सकती हैं, क्योंकि वाराणसी की ज्ञानवापी और मथुरा की शाही ईदगाह मस्जिद के बारे में हमारे देश के प्रधानमंत्री और मुख्यमंत्री Yogi Adityanath हर बार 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 हर जगह कहते हैं। कल भी Yogi ने कहा कि जिस तरह से आज Ayodhya भव्य राम मंदिर की साक्षी है, ठीक उसी तरह से काशी और मथुरा में भी होगा। सोचिए, जब हुक्मरान ही ये बात कहते हैं तो फिर कल अदालतें कैसे हक की बात कर सकती हैं।